कच्च प्याज की, पालक की और दाल की और बात करूँ दाल कोई भी हो या फिर मूंकी आज एक ऐसी रेसिपी तयार करेंगे जो बहुत ही ज़ादा नई है इसमें हमने कच्च प्याज, मूंकी दाल और पालक के साथ साथ टमाटर, बड़ी हरी मिर्ची और अद्रक का इस्तेमाल क्या है हरी मिर्ची बड़ी होगी तो ही इसका स्वाध आने वाला है तो सबसे पहले आपको एक पालक की गठी ले लेनी है और आदी कटोरी मूम की दाल भिगो के रखनी है 15-20 मिनिट के लिए पालक का गंद आप एक बार अलग कर ली और उसके बाद पालक को छोटा काट ले अपने स्टाइल अनुसार अपने स्वाध अनुसार आप किसी भी शेप में पालक को काट लीजी थोड़ा पालक कैसी भी हो इसमें थोड़ा जादा फरक पढ़ने नहीं वाला है पर हाँ जितनी अच्छे से काटेंगे और जितनी ताजी पालक होगी उतनी ही बढ़िया रैसे भी ये बनके तयार होगी तो फटा फट से इस कटीवी पालक को एक बरतन में फटा फट डाल के धो लेते हैं इस पालक को आपको धो के 5 मिरट साइड रखना है और सूखने देना है उसके बाद वहीं पे दोस्तों अब हम फटा फट से एक बरतन ले लेते हैं एक पैन ले लेते हैं जहाँ पे हमने हलका सा तेल और ये पालक को डाल लेना है पालक आपको फटाफट सुखा के ही डालनी है घीली नहीं डालनी मतलब पानी के साथ नहीं डालनी है अब इसी पालक के उपर हमें थोड़ी सी मूंकी डाल जो आदा कटोरी भिगा के रखे थी उसमें पानी अलग करके सिर्फ डाल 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 लेनी है अब इसको आपको सूखा भूनना है बिना किसी और समगरी के साथ लगभग 4-5 मिनट लो आज पे भूनते रहना है जब तक ये भूनेगा आए आगे की प्रक्रिया दूसरे तरफ पूरा करते हैं जैसे की शुरूआत में मैंने आपको दिखाय था इस रेसेपी में हम बड़ी साबत एक हरी मिर्ची लेने वाल हैं तो आप हरी मिर्ची को ऐसे गोल-गोल काट लीजिए जैसे आपके जलपीनोज या ओरिगेनोज होते हैं उस तरीके से आप इसे गोल-गोल काट लीजे हरी मिर्ची काटने के बाद आप अन्ने बाकी चीजे भी काट लीजेगा तो देख लीजे हरी मिर्ची हमने सारी की सारी कैसे जटपट काट ली है इसके बाद मैं फटफट छोटा छोटा टमाटर काट लेता हूँ ये रेसिपी अभी तक आपको सोच में भी नहीं आ रही होगी कि हमारी वहाँ पे पालक और दाल भूनी जा रही है और यहाँ पे वेजिटेबल काटी जा रही है तो क्या हम इसे तड़के के लिए काट रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है हम यहाँ कोई भी तड़का नहीं लगाने वाले हैं और आप भी देख के एकदम खुश हो जाएंगे कि ये रेसिपी का ऐसा भी कुछ हो सकता था अब हमने टमाटर काट लिए हैं हरी मिर्ची काट लिए अब हरा प्याज काटा जा रहा है हरा प्याज इस रेसिपी में इतना अच्छा टुश्ट ला देगा कि आप कहेंगे यार ऐसा नहीं सोचा था इतना नया पना आ जाएगा इसमें तो चलिए कच्चा प्यास भी सारा का सारा काट लिया है वहीं पर जैसे ही आप सारा का सारा कच्चा प्यास काट ले हमारी दूसरी तरफ जो हम दाल और पालक भून रहे हैं वो भी भून चुकी होगी तो चलिए इसको काटते ही छोटा-छोटा सा चॉप कर लेते हैं ये इता बड़ा-बड़ा नहीं हमें चाहिए था छोटा-छोटा चॉप बहुत अच्छा निकड़ के आएगा इस रेसिपी के लिए उसके बाद हम अपनी गैस की और वापस बढ़ लेंगे तो ये देखिए लगबग हमारी दाल और पालक भून ली गई है इसमें हम लगबग 2-3 लसन की फाड़ी आपशनल है आप डालना चाहें और अगर अद्रक वो भी आपके लिए आपशनल है वो डालना चाहे तो इसमें भूनते वक्त थोड़ा सा डाल लीजी तो चलिए हम क्यों देरी करें हमें तो लसन पसंद है इसलिए मैं लसन डाल रहा हूँ अब बस आदा मिनट और हमें भूनना है और इसको हमने फिर बंद करके दो मिनट ठंडा होने देना है और या फिर अगर आप ठंडा नहीं होने देना चाहते तो इसमें दो तिन बरफ की क्यूब डाल लीजी तो चलिए ये ठंडा हो चुका है अब हम क्या करेंगे फटा फट से मैं ले लेता हूँ एक मिक्सी का जार जहां पर हम ये सारी की सारी समगरी उसमें डालेंगे मिक्सी के जार में हमूं की डाल का और पालक का मिश्रन जो हमने तयार किया है वो डाल लेना है और 7 हीमें इसको फटा फट से हमें पीश लेना है पीशते वक्त अगर आप चाहें तो थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं जैसे मैंने भी डाला और ढख के बंध करते हैं ये मिस्ट बनाते तेयार खती है तो हमारा पेषट तैयार है पेश्ट में हम डाल लेते हैं लगबग 2 बड़े चमच या फिर 3 बड़े चमच के आसपास बेशन बड़े चमच आप देख सकते हैं यह जो नॉर्मल चैपत्ती या फिर चीनी वाले चमच होते हैं इसे 3 चागुना बड़ा है लगबग 7-8 चमच हमने चोटे बेशन के डाले और थोड़ा सा पानी डालके इसको अच्छे से घुमा लीजी अब आपका यह गाड़ा पेस्ट बनके तयार हो चुका है इस पेस्ट को अच्छे से घुमने दीजे और उसके बाद हम इस पेस्ट में डालेंगे कुछ मसाले स्वाधनुसार तो चलिए ये अच्छे से घुल चुका है बस आदा मिनट और और उसके बाद मैं इसमें मसाले डालना शुरू कर देता हूँ सबसे पहले मैं डाल लेता हूँ इसमें नमक नमक के बाद मैं लाल मिर्ची पाउडर डालूँगा काली मिर्च डालूँगा धनिया पाउडर डालूँगा और पिर गरम मसाला डालूँगा इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब देखिए ये कितना अच्छा मिष्ण त्यार हो चुका है अब दोस्तों जैसे ही मिशन त्यार हो जाए फटा फट से अब हम बनाएंगे पालक और दाल के चीले और जो सब्जिया हमने काट के रखी थी वो हम कैसे इस्तिमाल करेंगे अभी आपको दिखाते हैं सबसे पहले तवे पे हम डाल देते हैं थोड़ा सा देसी गी और देसी गी को अच्छे से लगाने के बाद हम ये जो चीले की समगरी है इसको फटा फट से इसके उपर डाल लेंगे और उसके बाद जो वेजिटेबल्स जो सबजी हमने काट के रखी हैं जैसे बड़ी हरी मिर्ची टमाटर कच्छा प्याज इसकी हम एक बहुत ही खुबसूरत तरीके से टॉपिंग करने वाले हैं इससे आपका ये जो पालक का चीला है ये बहुत ही बढ़िया बन के तयार होगा ठंड में पालक दोस्तो सभी को पसंद है पालक में आप जानते हैं आईरन है विटामिन्स हैं तो आपको ये बहुत ही जादा ठंड में मज़दार रेसिपी लगने वाली है और इपयोगी भ जाएंगे तो चलिए सारी की सारी समगरी हमने डाल दी हाथ की मदद से इसको थोड़ा से दबा लेते हैं और उसके बाद ये जो है आपकी रेसेपी लगबख बनके तयार हो चुकी है इसको हम खटी मिठी इमली की चटनी के साथ खा के आज सुआद लेने वाले हैं इसका तो क यह पलट चुका होगा दूसरी तरफ से तो चलिए इसकी साइट बढ़द लेते हैं यह देखिए पलट चुके है तो चलिए हम पलट देते हैं और यह आपका पालक का चीला बस जबरदस्त बनके तयार हो जाएगा तो मैंने आज पालक का चीला त्यार कर लिया है आपको कैसा लगा है पालक का चीला दोस्तों मुझे फटा फटा के कमेंट बताएं आप ऐसे ढेर सारे पालक के चीले त्यार कर लीजे घर में बच्चों से लेके बड़ों को सबी को स्वादिश लगेगा बहुत बहुत धन्यवाद गिलिशिस फूट की जबरदस रेसिपी को देखने के लिए और हाँ साथ ही में आपको जाते जाते ये बता दू कि जो पालक की है हमने रेसिपी त्यार करी है इसको मैं अक्सर नाश्ते में खाता हूँ और नाश्ते में इसका स्वाद दुगना आता है सुबा चाय की चुस्की लेते पे इसको ट्राइ कीजेगा चाय की चुस्की के साथ जो इसका मज़ा है सर्दी के मौसम में क्या कहने तो एक पालक की रेसिपी को शेयर करना मत भूलेगा एक अच्छे प्यास के साथ और बड़ी हरी मिच्ची के साथ त्यार करीवी रेसिपी को बिल्कुल भी मत भूलेगा ट्राइ जरूर कीजेगा आपको डिलीशस फूट की रेसिपी दिल में याद रह जाएगी यह है इतनी डिलीशस और यमी तो चलिए मैं चलता हूँ डिलीशस फूट को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा वीडियो को जरूर लाइक करके जाएगा और दोस्तों मैं फिर से लोटने वाला हूँ एक नई और जबरदस्त तिल की रेसिपी के साथ और जो मैं कल अपलोड करने वाला हूँ